स्वागत है मित्रों आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। तो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे मॉडल क्वेश्चन पेपर है आपका 2018-19 का, btc DElEd 2nd semester की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ। इंग्लिश लैंग्वेज ये आपका पार्ट 2 है, भाग 2 है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपका पार्ट 1 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका पार्ट 2 है। इसमें आपके आज पार्ट 2 में वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव के जो भी क्वेश्चन है वो क-, मैं कंप्लीट कर दूंगा। इसमें आप लोगों को मैं बता दूं, ये आपका अभी जो है, आ, जो क्वेश्चंस हैं उनको लेकर के मैं बात कर रहा हूं। इसके बाद आपके जो भी इसमें सॉल्यूशन होंगे उसको भी लेकर के हम देखते चलेंगे। यहाँ पे आप लोगों को एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे दूँ, आप अनअकैडमी से भी जा करके मुझे वहाँ पर पढ़ सकते हैं। मुझे मेरे नाम से महेश मिश्रा से आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप सिंपली मुझे फॉलो करेंगे। फॉलो करने के बाद आपको जो भी वीडियोज़ होंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको जो है वहाँ पर मिल जाया करेगी। जैसे आप, आ, यूट्यूब पर चैनल्स को जा करके सब्सक्राइब करते हैं, ऐसे वहाँ पर आपको फॉलो करना है। वहाँ पर हिंदी व्याकरण काफ़ी तेज़ी से मैं पढ़ा रहा हूँ, कंप्लीट होने वाली है। उसके बाद इंग्लिश जो है ग्रामर को लेकर के मैं बात करना शुरू कर दूंगा। गणित काफ़ी कुछ वहाँ पे मैं फिर से पढ़ा चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप लोग वहाँ से जा कर के चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं आपके सवालों को लेकर के, कौन कौन से क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट है। मैंने बोला बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ का आप लोग विशेष ख्याल रखिएगा। यहाँ पे आपका लिखा हुआ है चेंज इनटू पैसिव वॉइस। पहला ही एक्टिव और पैसिव वॉइस जब मैं इंग्लिश ग्रामर को लेकर के बात करूँगा, 2-3 दिनों में मैं अनअकैडमी पर जो है आपका नरेशन यानी डायरेक्ट इनडायरेक्ट को लेकर के और जो आपका पैसिव, अ, और एक्टिव वॉइस है इसको लेकर के वहाँ पर हम बात कर लेंगे, ठीक है। तो रिक्वेस्ट है आप लोगों से, एक बार जाएं वहाँ पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार पहुँचे, वहाँ पर देखें, पढ़ें, वहाँ पर फॉलो करें, मुझे रेट रिव्यू करें, मतलब कैसे मैं वहाँ पर पढ़ा रहा हूँ या जो भी चीज़ें हैं। यहाँ पर लिखा है चेंज इनटू पैसिव वॉइस, आपका सेंटेंस है one should keep one's promise, ये आपका सेंटेंस है, इसको जो है आपको पैसिव वॉइस में करना है। उसके बाद है आपका जो सेकंड क्वेश्चन लिखा हुआ है write following figures in words, 14 14 है, उसके बाद 97 है, ठीक है, और उसके बाद लिखा है 49, ठीक है। ये इन वर्ड्स को आपको जो है किसमें चेंज करना है, वो, अ, फिगर्स को वर्ड्स में इनमें लिखना है। वन लाइनर क्वेश्चन है आपके, which is our national flower, exactly सही पढ़ा आपने, आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर का है जो है ये सवाल कि आप जो है नेशनल फ्लावर कौन सा है भारत का, ठीक है। उसके आगे का क्वेश्चन है transform the following sentence by changing bold noun, मतलब जो बोल्ड में लिखा हुआ है नाउन इनटू वर्ब, मतलब नाउन को वर्ब में चेंज करना है जो बोल्ड में लिखा हुआ है। ये आपका यहाँ पर बोल्ड दिख नहीं रहा होगा, मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पर ये सक्सेस वर्ड है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये सक्सेस जो लिखा हुआ है इसी को चेंज करना है। सॉल्यूशन के टाइम पे मैं बात कर लूँगा इसके बारे में। आगे देखते हैं इसमें write the kinds of the article and give at least one example for each, मतलब आपको आर्टिकल के काइंड्स के बारे में बताना है। मैं पढ़ा चुका हूँ आपका इलेक्ट्रॉनिक स्टडी पर ही जो है क्या कुछ होता है। यहाँ पर भी मैं सॉल्यूशन लेके इसीलिए नहीं बात कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ों के बारे में आंसर्स को लेकर के ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। अगर आपको दिक्कत आती है फिर भी तो बताइएगा, सॉल्यूशन के बारे में भी हम बात ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो मैं पढ़ा चुका हूँ इसीलिए मैं वेट में रहता हूँ। काफ़ी लोगों ने लिखा पार्ट 1 में, ठीक है सर सॉल्व चाहिए, सॉल्व कर दीजिएगा, ठीक है। मैं कमेंट सारे देख रहा हूँ, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा जो है यहाँ पर, तो सॉल्व को लेकर के भी बात कर लेंगे। बाकी इन सवालों के आंसर्स जो है ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका इसमें the structural approach relates to the word और सेंटेंस पैटर्न, किससे रिलेट करता है आपका, दोनों से करता है या नहीं करता है, किससे करता है उसके बारे में इसमें बताना है। Change into negative, negative sentence में बदलना है इसको। You do your work regularly, ठीक है, आप अपना काम करते हैं रेगुलरली, तो इसको किसमें चेंज करना है, नेगेटिव में, ठीक है। चलिए चेंज इनटू पैसिव वॉइस, जब मैं बता रहा था आपका जो है अफर्मेटिव टू नेगेटिव कैसे चेंज करना है, तो मैं सारे रूल्स रेगुलेशंस मैंने वहाँ पर बताए थे आपको। मीनिंग ना बदले आपका सेंटेंस चेंज हो जाए, अच्छे तरीके से याद होगा जिन्होंने पढ़ा होगा। बात कर लेंगे फिर से इसके बारे में, ठीक है, अनअकैडमी पर तो एक बार फिर से बात करनी ही है। चेंज इनटू पैसिव वॉइस, इसको पैसिव वॉइस में इसमें बदलना है। Mister Mahesh teaches us science, ठीक है, बिल्कुल ये आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में ही देखेंगे, मेरा ही नाम लिखा है वहाँ पे, मतलब वहाँ पर आपको यही नेम लिखा, नाम लिखा हुआ दिखेगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर के पेपर में आपके ये क्वेश्चंस थे। चेंज एडजेक्टिव इनटू वर्ब, ठीक है, मतलब एडजेक्टिव को वर्ब में आपको चेंज करना है। ये लिखा हुआ the honest will be prosperous, जो ऑनेस्ट है वो प्रॉस्पेरस, संपन्नता होता है आपका, will be prosperous, ये है, इसको चेंज करना है आपको वर्ब में, क्रिया में आपको इसमें बदलना है, ठीक है। हिंदी में क्रियाओं के बारे में मैं बात कर चुका हूँ अनअकैडमी पर। Finding out the articles from paragraph, इसमें से कैसे कोई पैराग्राफ दिया होगा, यहाँ पर क्वेश्चन लिखा हुआ है, ऐसे सवाल आपके पूछे जाते हैं, वो मैंने इतना ही लिखा है। पैराग्राफ से आप कैसे फाइंड आउट करेंगे आर्टिकल्स को लेकर, डेफिनेट आर्टिकल है तो कैसे दी को फाइंड आउट करेंगे उसमें से, इनडेफिनेट है तो ए एन को कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, उन चीज़ों के बारे में जो है हम बात करेंगे। Give the plural, plural number of the following, family का प्लूरल बताना है और बफेलो का प्लूरल बताना है। लाइव क्लासेस में भी इनके बारे में आंसर्स को लेकर के हम जान चुके हैं ऑलरेडी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, write eighth and tenth month of the English calendar. आठवां और दसवां महीना लिखना है अंग्रेजी कैलेंडर का। एग्जैक्टली दोस्त ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपसे ये पूछा जाता है कि सप्ताह में जो है आपका संडे मंडे किस दिन आएगा, या वेडनेसडे किस दिन आएगा, फ्राइडे किस दिन आएगा, ठीक है। तो आप लोग शुरुआत हमेशा जो है संडे से करिएगा, इस चीज़ का आप लोग फिर से ख्याल रखिएगा। आपके DElEd में आप संडे से ही शुरू करना जो है, ठीक है, मतलब दिन की गिनती, संडे पहला हुआ, मंडे दूसरा हुआ, यहाँ से, ठीक है। चलिए फिर बताइएगा कि आपका फ्राइडे कब आता है, छठे दिन पे आता है, सातवें दिन पे आता है, छठे दिन पे आएगा, ऑब्वियसली आएगा, ठीक है। Find out correctly spelled word, यहाँ पर हम कुछ ऐसे शब्दों को लेकर के बात कर लेंगे जिनसे जो आपके मतलब स्पेलिंग में जिनमें कन्फ्यूजन रहता है, ठीक है। जैसे आपका रिसीव हो गया तो सी ई आई होगा, आई ई होगा, क्या होगा, इनमें सब में उसके बारे में ऐसे वर्ड्स हैं आपके जो है उनको लेकर के बात कर लेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर है आपका पॉइंट आउट द नाउन, इसमें से नाउन को जो है पॉइंट आउट करना है। The crowd was very big, इसमें नाउन क्या होगा, संज्ञा क्या है वो बताना है। फाइंड आउट एडजेक्टिव, एडजेक्टिव्स को कैसे फाइंड आउट करेंगे। The ship sustained heavy damage, ये आपका लिखा हुआ इस सेंटेंस से आपको जो है एडजेक्टिव फाइंड आउट करना है। The ship, the ship sustained heavy damage, ये इससे एडजेक्टिव आपको निकालना है। Change into past continuous, past continuous में इसको बदलना है। You spoke, तुमने बोला, ठीक है, आपका पास्ट इंडेफिनिट में आई थिंक, बिल्कुल।
इसको पास्ट कंटिन्यूअस में आपको चेंज करना है, जिसमें आईएनजी लगा करके आप बात कर रहे होते हैं, रहा है, रही है, रहे हैं, ये सारी चीज़ें, ठीक है। Change into passive voice, passive voice में बदलना है रमा या रामा, आप जो भी पढ़ें इसको, रामा हेल्प्स हरी, ठीक है, इसको आपको पैसिव वॉइस में बदलना है। फिर आपका अगला आता है इसमें कि fill in the blanks with superlative degree, superlative degree के साथ में इसको फिल करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है आपका we always like boys, sorry इसके ऊपर वाला है माउंट एवरेस्ट इज दी, उसके बाद आपका यहाँ पर स्पेस है पीक ऑफ द हिमालयाज, ठीक है। तो यहाँ पर इसको जो है सुपरलेटिव डिग्री इसमें फिल करना है, ठीक है। तो अच्छी तरीके से जो है इसको लेकर के बात करेंगे। Fill the fill in the blank with correct pronoun, मतलब सही आप सर्वनाम का प्रयोग करके इसको जो है भरें। We always like boys, space है आपका स्पीक द ट्रूथ, और दूसरा जो वर्ड है वो है द बर्ड हैज़ हर्ट, उसके बाद स्पेस है लेफ्ट विंग, ठीक है। तो ये हो गया इसमें करेक्ट प्रोनाउन के माध्यम से इसको भर करके बताना है। Change into passive voice, she invited me home, इसको पैसिव वॉइस में बदलना है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं इतनी चीज़ें जो मैंने क्वेश्चंस बताए, मैं फिर से बोल रहा हूँ दोस्त, पार्ट टू आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों के साथ में शेयर करते रहें। मॉडल पेपर जिस तरीके से मैं फर्स्ट ईयर फर्स्ट सेमेस्टर में आपका बता रहा था, ये आपका सेकंड सेमेस्टर है, उसमें भी मॉडल पेपर में बता रहा हूँ आपका प्रारंभिक शिक्षा, वर्तमान भारतीय समाज और प्रारंभिक शिक्षा, इसको लेकर के इसका मॉडल पेपर उसके बारे में बात की जा चुकी है। गणित के मॉडल पेपर के बारे में, उसके सॉल्यूशन को लेकर के दोनों के सभी के बारे में मैं बात कर चुका हूँ। यहाँ मैं अभी इंग्लिश को लेकर के बात कर रहा हूँ। इंग्लिश के खत्म होते ही जो है आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट जो भी होगा उसको हम लेकर के बात करेंगे। तो आप लोग शेयर ज़रूर करते रहे अपने दोस्तों के साथ में, अच्छे तरीके से पढ़ते रहे। क्वेश्चंस आपके इधर ही से और ऐसे ही पूछे जाएंगे, ठीक है। आपका पैटर्न किसी ने कमेंट में पूछा था कि आ, सर इंग्लिश टफ आती है क्या, क्योंकि अभी फोर्थ सेमेस्टर में काफ़ी लोगों की इंग्लिश में बैक लग गई। दोस्त टफ का मतलब बिल्कुल से ये नहीं है ज़रूरी कि क्या नाम है आपका टफ रहा हो फिर बैक आ गई हो। हो सकता है आपने यही चीज़ें ना पढ़ी हो। मैंने बोला आपका कि फ्राइडे कौन सा वीक, कौन सा डे होता है आपका वीक में, ठीक है, आपका छठा है, पांचवा है, क्या है, तो किसी ने छठा लगाया, किसी ने पांचवा लगाया, ठीक है। छठा लगाया वो सही हो गया आपका, कितना, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, छठा लगाया वो सही हो गया, पांचवा लगाया उसका गलत हो गया। आपके आप मंडे से काउंट कर रहे हैं, किसी ने संडे से काउंट कर लिया, तो ऐसा कुछ नहीं है। पेपर आपका एकदम ईजी ही आता है, ठीक है। मॉडरेट लेवल होता है, वन टू फाइव क्लास है दोस्त, आप एक से पाँच को पढ़ाने जा रहे हैं तो लेवल भी उसी के अकॉर्डिंग होता है आपका क्वेश्चन पेपर का, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चंस आपको जो है अच्छे लगेंगे। बिल्कुल आप क्वेश्चन पेपर में भी ऐसे सवाल आपको देखने को मिलेंगे। Fill in the blanks with correct determiner, determiner जो है सही डिटरमाइनर का यूज़ करके जो है इसको फिल करना है। टेक, उसके बाद स्पेस लिखा हुआ है एज you want, मैं यहाँ पे पढ़ रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया आपका। उसके बाद आगे बढ़ते हैं इसमें नेक्स्ट है इसमें पॉइंट आउट दी नाउन, इसमें नाउन को पॉइंट आउट करना है। Jatin speaks Hindi and Urdu, यहाँ पे देखिएगा कि कौन सा आपका जो है नाउन है, संज्ञा को आपको फाइंड आउट करना है, वो बताना है आपको इसमें से, ठीक है। स्पीक्स क्या है आपका, जतिन हिंदी क्या है, एंड क्या है आपका, कंजंक्शन है, क्या कुछ है, जोड़ रहा है शब्दों को आपका वाक्य को, ठीक है, सॉरी शब्दों को और वाक्य बना रहा है, तो इन सब के बारे में आपको यहाँ पर बताना है। फिलहाल यहाँ पे आपको नाउन नाउन फाइंड आउट करना है।
नेक्स्ट है इसमें चेंज इनटू कंपैरेटिव डिग्री। अब कंपैरेटिव डिग्री में बदलना है इसको। क्वेश्चन लिखा हुआ है lead is the heaviest of all metals. जो लेड है वो सबसे हैवीएस्ट है, सबसे भारी है अगर सारे धातुओं को लेकर के बात की जाए, ठीक। तो यहाँ पर जो है कंपैरेटिव डिग्री में इसको चेंज करना है कि आप कैसे इसको चेंज करेंगे। और दोस्त इन सभी के बारे में लाइव क्लासेस को लेकर के जो है और अदर उसमें अगर बात की जाए क्लासेस में तो मैं बात कर चुका हूँ, फिर भी बताइएगा, सॉल्यूशन मैं दे दूंगा इसका भी। Change the following into complex sentences, I hope to pass the test, ठीक है। ये आपका हो गया चेंज इनटू कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस को लेकर के। तो बस दोस्तों इतना ही था आपके इस जो है इंग्लिश पार्ट टू में जो Model Question Paper मैं बता रहा था 2019 ही मान करके चलिए, ठीक है। आपका जो एग्ज़ाम है वो जनवरी में ही संभावित है पूरी तरीके से, जो आपकी शिक्षक भर्ती हो जाएगी उसी के बाद। तो यहाँ पर आपका अगर कोई भी सवाल है, कोई भी सुझाव है जो है तो मुझे अलग से बता सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप ज़रूर बताएं कि इन सारे के बारे में ऑलरेडी मैं बात कर चुका हूँ, आंसर इसका अलग से देना चाहिए कि नहीं, या फिर नेक्स्ट उसमें जो है पार्ट इसका अभी देखिए शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस बचे हुए हैं, ठीक है, उनको मैं पूरी तरीके से जल्दी ही कंप्लीट करवा दूंगा। और इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के साथ में बने रहिए, थोड़ा सा समय की कमी की वजह से इधर उधर जो है गड़बड़ी हो रही है, कुछ और भी काम रहते हैं थोड़ा सा, तो आप लोग इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के साथ में बने रहिए। जो भी चीज़ें हैं प्रीवियस ईयर के पेपर के जो सॉल्यूशन है वो तो मिलते ही रहेंगे आपको, मॉडल पेपर भी दिया जाएगा, जो भी चीज़ें हैं तो परेशान बिल्कुल से ना होइएगा। बस जो चीज़ें बताई जा रही हैं उसको अच्छे तरीके से पढ़िए। आपका इलेक्ट्रॉनिक स्टडी मिला करके वहाँ से और अनअकैडमी से सारी चीज़ों में बहुत कुछ बातें की जा चुकी हैं चैप्टर्स को लेकर के, आप वहाँ पर जाकर के अपना फंडा क्लियर करिए। आप अगर जाइएगा वहाँ पर प्रोग्राम ऑफ एक्शन जो है भारतीय जो आपके प्राचीन विचारक हैं जो है, या अगर जो है पाश्चात्य विचारक, सब कुछ मैं पढ़ा चुका हूँ अनअकैडमी पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर के आप पढ़िए। कोई भी दिक्कत है तो मुझे मैसेज करिए, इंस्टाग्राम की आईडी है वहाँ पर महेश एल के ओर के, वहाँ पर जाइए। इलेक्ट्रॉनिक स्टडी इंस्टाग्राम पर है, आप फेसबुक पेज इलेक्ट्रॉनिक स्टडी है वहाँ ज़रूर जा करके उसको लाइक करें, आप मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिससे आप जो है कम्युनिकेट कर सकते हैं मुझसे, ठीक है। आप जो है अनअकैडमी पर भी मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं, तो वहाँ पर जा करके जो है, और यहाँ पर आप चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा जो नए हैं, रिक्वेस्ट है। रेड बेल आइकन होती है उसमें वो आप प्रेस करना बिल्कुल से ना भूलिएगा, लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा और शेयर करना वीडियो को बिल्कुल से ना भूलिएगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में इसके पार्ट थ्री को लेकर के जो आपके शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन हैं बहुत जल्दी ही। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।